दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप फेसबुक पर अपना एक नया एड अकाउंट क्रिएट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक पर आप एक नया एड अकाउंट बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि फेसबुक पर जितना इम्पोर्टेंट आपका फेसबुक अकाउंट होता है, जितना इम्पोर्टेंट आपका फेसबुक पेज होता है, या फिर जितना इम्पोर्टेंट आपका फेसबुक का बिजनेस अकाउंट या पे आउट अकाउंट होता है, उतना ही इम्पोर्टेंट आपका फेसबुक पर एड अकाउंट भी होता है। तो अगर आपका Facebook ad account डिसेबल हो गया है या डीएक्टिवेट हो गया है तो आप फेसबुक पर दो चीज़ें नहीं कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका एड अकाउंट डिसेबल हो गया है, डीएक्टिवेट हो गया है, काम नहीं कर रहा है, तो आप फेसबुक पर दो चीज़ें नहीं कर पाएंगे, दो काम आप नहीं कर पाएंगे। पहला, आप फेसबुक पर ऐड नहीं लगा पाएंगे, आप अपने फेसबुक पेज को, अपने फेसबुक के कंटेंट को प्रमोट नहीं कर पाएंगे, बूस्ट नहीं कर पाएंगे। और दूसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, आप फेसबुक की टीम से कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। अगर आपके फेसबुक अकाउंट पर, फेसबुक पेज पर, पे आउट अकाउंट पर या बिजनेस अकाउंट पर कोई भी प्रॉब्लम आती है और आप फेसबुक टीम से कांटेक्ट करना चाहेंगे तो आपके पास एक एक्टिव एड अकाउंट होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ऐड नहीं लगाएंगे तो आपको चैट सपोर्ट नहीं मिलेगा। इसके बारे में मैंने पहले भी डिटेल वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि कैसे आप फेसबुक टीम से कांटेक्ट करेंगे, कैसे ऐड लगाना है, इन सब पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एड अकाउंट अगर आपका डिसेबल या डीएक्टिवेट हो गया है तो कैसे आप एक नया एड अकाउंट क्रिएट करेंगे, और अगर आप अपने पुराने एड अकाउंट को जो कि डिसेबल हो गया है या डीएक्टिवेट हो गया है उसे एक्टिवेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, उस पर मैंने पहले वीडियो बनाया है। आप उस वीडियो को देख के अपने डिसेबल हुए एड अकाउंट को फिर से एक्टिवेट या इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए अभी कंप्यूटर के स्क्रीन पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप एक नया एड अकाउंट क्रिएट करेंगे अगर आपका एड अकाउंट डिसेबल या डीएक्टिवेट हो गया है। तो दोस्तों, अभी स्क्रीन पर आप देखेंगे हमें अपना एड अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आना है मेटा बिजनेस सूट पेज पर, यानी फेसबुक का जो क्रिएटर स्टूडियो पेज है, हमें इस फेसबुक पेज पर आ जाना है। उससे पहले मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप अपने एड अकाउंट को एक बार चेक ज़रूर करें कि आपका एड अकाउंट डिसेबल है, डीएक्टिवेट है या नहीं। तो जिसके लिए आपको एक नया टैब ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्च करना है एड्स मैनेजर फेसबुक। आप ये लिख के सर्च करेंगे एड्स मैनेजर फेसबुक तो आपके सामने ये जो रिजल्ट आएगा, आपको यहाँ पर पहले वाले लिंक को क्लिक करना है। पहले वाले लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फेसबुक का जो एड अकाउंट वाला पेज होता है वो इस प्रकार से दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको गो टू एड्स मैनेजर का एक ऑप्शन देखिए, ये देखने को आपको मिल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अगला पेज जो ओपन होगा वहां पर आपको अपना एड अकाउंट देखने को मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर लिखा है एड अकाउंट्स और यहाँ पर लिखा है एक्टिव। स्टेटस आप चेक कीजिएगा आपके एड अकाउंट का स्टेटस क्या है, डिसेबल है, डीएक्टिवेट है, क्या है। अगर आपका एक्टिव है तो आपको कुछ खास करने की जरूरत नहीं है, आपको नया एड अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आपका एड अकाउंट एक्टिव है और आप ऐड नहीं लगा पा रहे हैं तो आपको अपने एड अकाउंट में कुछ सेटिंग्स को चेंज करना पड़ता है, या फिर आप चाहें तो एक नया एड अकाउंट क्रिएट करके, अगर आपका एड अकाउंट एक्टिव है कोई इशू नहीं है, फिर भी आप एक नया एड अकाउंट क्रिएट करके अपना ऐड लगा सकते हैं।
तो नया एड अकाउंट क्रिएट करने के लिए मैंने आपको जस्ट ये एग्जांपल बताया कि आपको चेक करना है कि आपका एड अकाउंट डिसेबल डीएक्टिवेट है या नहीं है, ठीक है। और एड अकाउंट अगर आपका डिसेबल है, डीएक्टिवेट है, तो कैसे आप उसे एक्टिवेट करेंगे, इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है। वीडियो आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, आप उसे देख के अपना एड अकाउंट फिर से अगर डिसेबल है तो उसे डीएक्टिवेट है या फिर कोई भी प्रॉब्लम है आपके एड अकाउंट पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए तो आप उसे ठीक कर सकते हैं। उस पर मैंने पहले ही वीडियो बनाया है, वीडियो आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम चलते हैं बिजनेस अकाउंट पे, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि आपको मेटा बिजनेस सूट पेज पर आना है अपना एड अकाउंट क्रिएट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद आप देखेंगे ये तो मेरा खैर डेमो पेज है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बिजनेस पोर्टफोलियो का एक ऑप्शन दिखेगा। अगर आपको नहीं दिखता है इसका मतलब आपने अपना बिजनेस अकाउंट भी अभी तक बनाया नहीं है। तो आपको एड अकाउंट बनाने के लिए, एक नया एड अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको एक बिजनेस अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपका बिजनेस अकाउंट नहीं है तो आप एक नया एड अकाउंट नहीं बना पाएंगे। तो बिजनेस अकाउंट कैसे बनाते हैं उस पर भी मैंने एकदम डिटेल वीडियो बताया है। अपने वीडियो में मैंने बताया है कि कैसे आप एक नया बिजनेस अकाउंट क्रिएट करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैंने बनाया है वीडियो। आपको वो वीडियो भी इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, तो आप उसे भी देख के अपना एक बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लीजिएगा। अगर आपको बिजनेस अकाउंट क्रिएट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर क्रिएट ए बिजनेस पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पर क्लिक करना होता है और यहाँ पे आप नाम वगैरह भरेंगे, डिटेल भरेंगे आप पूरा अच्छे से, तो आपका बिजनेस अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बिजनेस अकाउंट होना जरूरी है, बिजनेस पोर्टफोलियो अकाउंट रहेगा तभी आप एक नया एड अकाउंट क्रिएट कर पाएंगे। अब यहीं पर आपको देखिए मेरा एड अकाउंट है, सॉरी बिजनेस अकाउंट है, और यहाँ पर आपको एक सेटिंग का बटन दिखेगा। ये देखिए सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, गियर आइकन, यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप गियर आइकन पे क्लिक करेंगे आपके सामने आपका जो बिजनेस अकाउंट है उसका सेटिंग वाला पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आप अपने बिजनेस अकाउंट के सारे सेटिंग्स वगैरह कर सकते हैं, एडमिन वगैरह चेंज कर सकते हैं। लेकिन हमारा टॉपिक है एड अकाउंट कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे बाई तरफ पीपल, पार्टनर, ये सारी चीजें दिखता है। हमें सिंपली यहाँ पर एड अकाउंट का देखिए एक ऑप्शन दिखता है, एड अकाउंट्स। यहाँ देखिए पेजेस के नीचे अकाउंट सेक्शन में पेजेस है, इसके नीचे है एड अकाउंट्स। हमें सिंपली एड अकाउंट्स पे क्लिक करना है, ठीक है। एड अकाउंट्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। आप देखिए यहाँ पर हमारा कोई भी एड अकाउंट नहीं दिख रहा है, जबकि ये हमारा एड अकाउंट यहाँ पे बना हुआ है, फिर भी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि हमने अपने इस वाले एड अकाउंट को अभी तक बिजनेस अकाउंट में ऐड नहीं किया है, ठीक है। तो बिजनेस अकाउंट में हमें अपने एड अकाउंट को ऐड करने की जरूरत भी नहीं है। अब यहाँ पर जो हम नया एड अकाउंट क्रिएट करेंगे वो एड अकाउंट ऑटोमेटिक इस बिजनेस अकाउंट में ऐड हो जाएगा। तो हमें यहाँ पर ऐड पे क्लिक करना है। सिंपली ये जो ऐड दिख रहा है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला, पहला है create a new ad account, दूसरा है claim an existing ad account और request to share an ad account. तो यहाँ पर अगर आप अपने पुराने वाले एड अकाउंट को ऐड करना चाहते हैं जो आपका डिसेबल है, डीएक्टिवेट है या फिर एक्टिवेट कोई भी इश्यू नहीं है, अगर नॉर्मल है, अगर आप उसे भी अपने बिजनेस अकाउंट में ऐड करना चाहते हो तो आप दूसरे वाले ऑप्शन को चूज कीजिएगा, क्लेम एन एग्जिस्टिंग अकाउंट। लेकिन यहाँ पर हमें तो नया क्रिएट अकाउंट क्रिएट करना है, तो यहाँ पर हमें क्रिएट ए न्यू अकाउंट जो पहला ऑप्शन दिख रहा है create a new ad account, simply इस पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन दिखेगा एड अकाउंट नेम, दूसरा टाइम जोन और यहाँ पे करेंसी। ये चीज़ें आपको सही तरीके से सेट करनी बहुत ज़रूरी है, वरना आपको पेमेंट करने में प्रॉब्लम आएगी। जब आप ऐड लगाएंगे अपने पेज पर तो आपको पेमेंट में इशू आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो अपने एड अकाउंट का नाम दे देंगे। फिलहाल मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ आनंद, ठीक है, मैंने लिखा आनंद के आर बी, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप अपना नाम लिखिएगा, ठीक है। अपने एड अकाउंट का जो भी आपको नाम लिखना होगा वो आप टाइप कीजिएगा। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पे अपना ओरिजिनल नाम ही लिखिएगा। अब यहाँ पर टाइम जोन है, टाइम जोन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए टाइम जोन में आपको लिखना क्या सेलेक्ट करना है, ये बहुत सारा कंफ्यूजन रहता है। यहाँ पर अगर आप टाइम जोन भी गलत कर देंगे ना तो भी आपके पेमेंट में प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पे अगर आप इंडिया से हैं, बेसिकली नॉर्थ जहाँ से मैं हूँ, मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, अगर आप उत्तर भारत से हैं तो आपको यहाँ पर सिंपली कोलकाता लेना है, के ओ एल कोल, ठीक है, कोलकाता आप लेंगे, K O L K A T A, Kolkata. G M T है plus five thirty Asia slash Kolkata, ये वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है टाइम जोन में, ठीक है। यहाँ देखिए टाइम जोन लिखा है, आपको यही सेलेक्ट करना है अगर आप इंडिया में उत्तर भारत से हैं तो। बेसिकली टाइम जोन इंडिया का यही है, ठीक है। अब यहाँ पे करेंसी, करेंसी में आपको सिंपली यूएस डॉलर है तो आपको आईएनआर करना है, क्योंकि अगर आप इंडिया से हैं या फिर अगर आप किसी दूसरी कंट्री से देख रहे हैं तो आप वहाँ का करेंसी जो भी है वो सेलेक्ट कीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इंडिया से, मैं यहाँ पे आईएनआर कर लूँगा। टाइम जोन और करेंसी ये आपको अपनी कंट्री के हिसाब से ही सेट करना है। मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पे एशिया कोलकाता कर रहा हूँ। अगर आप किसी दूसरे कंट्री से हैं तो आप अपने कंट्री का टाइम जोन पता कर लीजिएगा। अगर आपको नहीं पता है टाइम जोन कैसे पता करते हैं तो इसके लिए आपको एक नया टैब ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको लिखना है माई टाइम जोन। सिंपली आपको लिखना है माई टाइम जोन। अगर आप गूगल में लिख के सर्च करेंगे माई टाइम जोन और अपने फ़ोन का या फिर जिस भी डिवाइस से आप कर रहे हैं उसका लोकेशन आप अगर ओपन करके रखेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर लिख जाएगा स्टैंडर्ड टाइम जोन। देखिए जीएमटी यहाँ पर देखिए लिखा है ना, जीएमटी प्लस फाइव थर्टी जो कि हमने यहाँ पे सेट किया हुआ है। ये देखिए, ये देखिए G M T plus five thirty हमने सेट किया है, G M T plus five thirty ये दिख रहा है, वाराणसी का टाइम जोन हमारा यही है। तो आप गूगल में सर्च कीजिएगा सिंपली माई टाइम जोन, आपको टाइम जोन आपका मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमने टाइम जोन और कंट्री नाम वगैरह लिख लिया है। सिंपली नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक छोटा सा बॉक्स दिखेगा, हमें इस पर टिक लगा लेना है। इस बॉक्स पे जैसे आप टिक लगाएंगे, देखिए इसे अगर हम अनटिक करेंगे तो ये ऑप्शन डिसेबल हो जाएगा, तो हमें इसे टिक लगाना ही है। इस पर हम टिक लगाएंगे। क्रिएट एड अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा, हमें सिंपली क्रिएट एड अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट एड अकाउंट पे जब आप क्लिक करेंगे, देखिए मेरा नॉट अलाउड इसलिए आ रहा है क्योंकि मेरा ये एक्टिव भी है और मेरे जिस अकाउंट से मैं ये एड अकाउंट क्रिएट कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा दूं, रीजन मैं आपको बता दूं पहले, क्योंकि आप लोग कहेंगे कि आपका तो खुद का क्रिएट नहीं हुआ तो आप दूसरे को क्यों सिखा रहे हैं, ऐसे comment आएंगे। तो मैं आपको दिखा दूं कि मेरे इस अकाउंट पे ना रिस्ट्रिक्शंस लगा है, मेरे इस फेसबुक अकाउंट पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा हुआ है। ये देखिए मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, देखिए मेरे इस अकाउंट पर कुछ प्रॉब्लम है, रिस्ट्रिक्शंस लगा हुआ है। यहाँ पर देखिए कुछ वायलेशन आया हुआ था, action that we have taken, आप देखिए सेक्सुअल एक्टिविटी का आया था और कॉपीराइट का इशू आया था। तो इस वजह से मेरा ये जो एड अकाउंट है वो क्रिएट नहीं है अलाउड। देखिए लिखा है ना एक्शन नॉट अलाउड, लेकिन आपका जो एड अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, आपको कोई इशू नहीं है, आपका नया एड अकाउंट क्रिएट हो जाएगा और आपके इस बिजनेस अकाउंट में यहाँ पर दिखाई भी देगा।
और आप इस एड अकाउंट का इस्तेमाल करके ऐड लगा सकते हैं। अब आप एड अकाउंट का इस्तेमाल कैसे करेंगे ये भी आपके मन में कंफ्यूजन होगा। तो यहाँ पर जब आप ऐड लगाने के लिए इस वाले पेज पर आएंगे ना, एड्स मैनेजर वाले पेज पर, तो यहाँ पर आप अपने अकाउंट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप अपने अकाउंट पर क्लिक करेंगे आपका जो एड अकाउंट का पेज होता है वो ओपन हो जाएगा, जो कि स्क्रीन पर आपको अभी दिख रहा है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से दिखेगा। अब आपके पास एक तो आपका डिसेबल एड अकाउंट होगा और दूसरा आपका एक्टिव एड अकाउंट होगा जो आपने अभी बनाया होगा। तो अब आपको यहाँ पर जैसे आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए कैंपेन्स लिखा है और यहाँ पर बाईं तरफ आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको सिंपली अकाउंट ओवरव्यू का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अकाउंट ओवरव्यू पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपके अकाउंट का ओवरव्यू यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ सकें। ये देखिए, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर क्लिक करना है आपको, ये जो ड्रॉप डाउन एरो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे ऊपर, ये यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मेरा एक ही एड अकाउंट दिख रहा है, आपको दो दिखेगा। जैसे आप अपना एक नया एड अकाउंट क्रिएट कर लेंगे आपको दूसरा यहाँ पर दिख जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दूसरे वाले अकाउंट को, जैसे टिक लगा हुआ है, आपको अपने दूसरे अकाउंट को टिक लगा लेना है। उसके बाद आप ऐड लगाएंगे तो आपका डेफिनेटली ऐड चलेगा और आपको चैट सपोर्ट भी मिलेगा, या फिर अगर आप किसी भी पर्पज से एड अकाउंट को यूज करना चाहते हो तो आप इजीली यूज कर पाएंगे, भले ही आपका एक एड अकाउंट डिसेबल या डीएक्टिवेट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना एक नया एड अकाउंट क्रिएट करना सीख लिए होंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर देखना तो फॉलो कीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसा कंटेंट बनाता रहता हूँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।